Hello friends, welcome back to my channel happy beings. Title से तो आपको पता चल गया होगा कि आज हम किसकी रेसिपी लेकर आए हैं। चलिए तो आज हम यहाँ पर बनाएँगे पालक और शकरकंदी की सब्ज़ी। जी हाँ, शकरकंदी के साथ पालक बहुत ही यमी लगता है, आप ज़रूर ट्राई करें। बच्चे भी बहुत ही इंटरेस्ट के साथ इसको खाएँगे। सब्ज़ी बनाने के लिए पालक को उबाल लें और दो टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पर, एक हरी मिर्च लिए है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। पालक को अलग पीस लें और टमाटर, मिर्च और अदरक को एक साथ पीस कर इनका पेस्ट बना लें। हमने पालक को और टमाटर का पेस्ट बना लिया इस तरह से अलग अलग देख सकते हो आप। हम आज आलू की जगह शकरकंदी डालने वाले हैं पालक के साथ। इसके छोटे छोटे पीस कर लेंगे। इसको अच्छे से वॉश कर लें टुकड़े करने से पहले, क्योंकि इसमें थोड़ा मिट्टी वगैरह बहुत लगी रहती है, तो अच्छे से वॉश करना है इसको। अगर आपको sweet potato पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह आलू का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आलू से ज़्यादा शकरकंद हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है। इसके खाने से आँखों के लिए अच्छी होती है यह। इसमें पोटेशियम भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, विटामिन ए और आयरन की भरपूर मात्रा होती है और इसके खाने से हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग बनती है, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता है जो वो बढ़ती है। यहाँ हमने शकरकंद के ये टुकड़े कर लिए हैं और छोटा सा प्याज है वो कट किया है और दो तीन कली है लहसुन की वो भी कट कर लिए हैं। सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन कर लेते हैं। कोई भी बर्तन जो भी आप यूज़ करते हो सब्जी बनाने के लिए उसको ले लीजिए। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा ये मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, सरसों का तेल। और ये मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हींग डाल दिया है टमाटर के पेस्ट में ही। आप चाहो तो जीरा के समय भी साथ में हींग डाल सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ टमाटर का जो पेस्ट बनाया है उसमें ही ऐड कर दिया है। गर्म हो चुका है, अब इसमें डाल देंगे जीरा और जीरा को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। जीरा भुन जाने के बाद अब डाल दें इसमें अदरक, लहसुन और प्याज। अदरक, लहसुन, प्याज को दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम गैस पर पका लें जब तक कि इसका कलर चेंज हो जाए। दो तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं प्याज और इन सब चीज़ों का कलर है जो चेंज हो गया है और ये हमारा भुनकर तैयार हो गया है। इसी में हम शकरकंद यानी कि sweet potato के जो क्यूब्स छोटे छोटे टुकड़े किए हैं अभी डाल देंगे इसी ऑयल में और इनको दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि टेस्ट है जो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में।
दो से तीन मिनट के लिए हमारी sweet potato के टुकड़े हैं जो फ्राई हो गए हैं, थोड़ा कलर चेंज हो गया है इनको। और इस तरह से ऑयल को निचोड़ते हुए, यानी कि ऑयल नहीं लेना है साथ में, सिर्फ टुकड़े हैं जो sweet potato को, उनको निकाल लीजिए। इसी ऑयल में अब हम मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर डाला था। हल्दी पाउडर के बाद धनिया पाउडर डाला है मैंने आधी चम्मच। और यहाँ पर थोड़ा सा मैं रेड चिली यानी कि लाल लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और अच्छे से मसालों को मिला दें। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो टमाटर का पेस्ट तैयार किया था, उसके बाद हम ये टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। मसाले और पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अपने स्वाद अनुसार नमक मिला लीजिए। तीन से चार मिनट के लिए मसाले को आप अच्छे से पकने दें। जब इसके ऊपर तेल है जो ऊपर आने लगेगा मसाले के, तो आप समझ जाइए कि मसाला हमारा भुनकर तैयार हो गया है। इस तरह से ऑयल दिखने लग जाएगा तो मसाला हमारा भुनकर रेडी हो गया है। भुन जाने के बाद sweet potato यानी कि शकरकंद के जो टुकड़े हैं हम उसी में डाल देंगे मसाले में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो पालक का पेस्ट हमने तैयार करके रखा था, अब हम उसको डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए और उबाल आने के बाद इसको ढककर छः सात मिनट के लिए पकने दें अच्छे से। और जब sweet potato हमारी पक जाए तो बीच बीच में चेक करते रहें। उबाल आ गया है, अब हम इसको ढककर पकने देंगे। पाँच से छः मिनट पकने के बाद मैं यहाँ पर एक बार चेक कर रही हूँ। अभी हमारी शकरकंद है जो थोड़ी सी टाइट है, अभी मैं इसको फिर से तीन से चार मिनट के लिए कुक करने के लिए फिर से रख देते हैं ढककर, फिर थोड़ी देर के बाद चेक करते हैं। से चार मिनट और पक जाने के बाद हम दोबारा से यहाँ चेक कर रहे हैं और हमारा जो sweet potato है वो अच्छे से पक चुका है, यानी कि हमारी सब्ज़ी अब बनकर तैयार हो गई है। गैस बंद कर दीजिए और किसी भी बर्तन में सब्ज़ी को निकाल लीजिए। यहाँ पर मैं हॉट केस में सब्ज़ी निकाल रही हूँ। इसका एक ये फ़ायदा है, अगर मुझे एक घंटे बाद सब्ज़ी का यूज़ करना है तो मुझे दोबारा गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसमें गर्म रहती है। Thanks for watching friend.
आपके लिए यूज़फुल रहा हो फ्रेंड्स तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।